हेलो गाइज and welcome back to my youtube channel again तो आज मैं आप सभी लोगों का वापस माइनक्राफ्ट के एक और नहीं वीडियो में स्वागत करता हूँ और इस बार में आपको यह बताने वाला हूँ कि आप कैसे माइनक्राफ्ट में सिर्फ दो मिनिट के अंदर अंदर एक पूरी बिल्डिंग खड़ी कर सकते हो और मैं दो मिनिट भी नहीं कौँगा, मैं कुछ सेकेंड जि कौँँगा, 5-10 सेकेंड के अंदर आप कैसे बिल्डिंग खड़ी कर सकते हो तो एक शलैस फिल कमान्ड है उसके थो आप लोग बहुत ही जल्दी एक बहुत ही बड़ी बिल्डिंग बना सकते हो उसको कस्टमाइज कर सकते बाद में तो आपको क्या करना है ठीक है मैं बता रहा हूँ आपको यहां पर पहले जैसे यह है एक ब्लॉक लगा देना है जैसे कि यह आप देख सकते हो मैं फर्स्ट परस्पेक्टिव में दिखा लेता हो एक ब्लॉक यहां पर मैंने बना दिया ठ असीतना ही रखता हूं as example के तौर पे मैं बिल्कुल ऐसे रखता हूं तो आपको क्या करना ठीक है मैं बता रहा हूं यहां पर आपको first जो ब्लॉक है इसकी position को आपको locate कर लेना है देन आपको slash fill command लगाना है यहां पर slash fill और यहां पर आपको capture कर लेना है और यह position देख लेनी है कि कौन सी position पर जो coordinate points है वो किस तरह के दियो ही है और क्या है उसको record कर लेना है 57-6044 इसको execute नहीं करना है अभी इसको बस आप किसी में record कर लो ठीक है 57-6044 ओके जन्द दूसरे corner पर चलते हैं इस पर करते हैं क्या था 57-6044 यह पहला coordinate point है और यह record हो चुका है अब second coordinate point है यहां पर नीचे जाके दबा दो आप लोग tab आपको कुछ keyboard पर type करने की ज़रूरत नहीं है tab दबाया आपने अब आपको white concrete रखना है जैसे minecraft is 2 में white concrete white concrete ठीक है यहां पर आपको जाना है और beach में रखना है hollow क्योंकि पूरी building है ना तो beach से खाली होनी चाहिए तो आपको इसलिए करना है होलो ठीक है होलो कर लेना यहां पर आप लोग कर दो एक बटन प्रेस और यह पूरी building है यहां पर बनके तयार हो चुके मैं बस अंदर फस चुका हूं चलो कोई रिप्लेस करनी है तो मैं बता रहा हूं जैसे यहां पर मैंने कुछ इस तरह की चीज़ लगा दिया मानलो यह नहीं लगाना मुझे मुझे लगाना यह ठीक है मानलो यह लगा दिया example के तोर पर एंड यह मैंने लगा दिया इधर यह बिल्कुल उपर तक जाते जाओ आप यहां पर लगा दो और कोई दिक्कत नहीं होने वाली है बहुत ही असान है तो यह डाइगनल पॉइंट्स रिकॉर्ड हो चुके हैं यहां पर यहां पर मैं स्लैश फिल कमांड रखता हूं पहले कॉडिनेट पॉइंट को रिकॉर् कोई दिक्कत नहीं है 57-6044 स्लैश फिल 57-6044 एंड यहां पर आप नीचे करके टैब दबा दो मैं करता हूं माइन क्राफ्ट इस तु में इस बार प्लैंक का नाम देता हूं ओक प्लैंक आपको नाम ध्यान रखना पड़ेगा ओक प्लैंक मैं यहां पर कर देता हूं कीप करते हैं यहां पर और इसको कर दो यहां पर ऐसे तो यह आप लोग देख सकते हो कि बीच का जो यह पोर्शन है ना यह डेस्ट्रॉइ नहीं हुआ है यह डेस्ट्रॉइ नहीं हुआ है बस यह वाली पोजिशन बदल गई है जो यहां पर मैंने एक तरह से डेस्ट्रॉ साम देता हूं और गाइज मैं समझता हूं कि आप सभी लोगों को यह वाली वीडियो पसंद आई होगी Minecraft के उपर और अगर आई हो तो गाइज लाइक कर देना मेरे इस वीडियो को और सब्सक्राइब कर देना जैकावी गेमिंग के YouTube चैनल को जो की मेरा है एंड ठीक है बाई तब तक के लिए एंड मैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट गेमप्ले वीडियो पर मिलता हूं जल्दी अगले वीडियो पर जल्दी मुलाकात होगी बाई